Dear students, thirty questions का एक और नया करेंट अफेयर्स का एपिसोड आज आप देखेंगे। जून महीने का ये एपिसोड हम लोग कर रहे हैं, जिसका पहला एपिसोड इसके ठीक एक दिन पहले अपलोड हुआ था। अब ये थर्टी क्वेश्चंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट कलेक्शन आज इस दूसरे एपिसोड में आप देखेंगे। नेक्स्ट एपिसोड हमारा जुलाई मंथ का होगा। ये किसी भी मैगजीन से जो भी आप पढ़ते हैं ये कलेक्शन है। हम तो सभी मैगजीन्स लेते हैं, जितने भी मैगजीन्स मार्केट में आते हैं वो सब हमारे पास आते हैं, लेकिन मंथ होगा जुलाई। जुलाई मंथ को हम लोग सैनिटाइज करेंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं मैगजीन्स के वो निकल कर आएंगे। साथ ही अखबार के पेपर के भी हम लोग प्रयास करेंगे कि कंटेंट आए, लेकिन अभी हम लोग मैगजीन्स को सैनिटाइज कर रहे हैं। जुलाई मंथ नेक्स्ट एपिसोड में आपको दिखाई देगा, तो आप अगर जुलाई मंथ का मैगजीन है तो उसे आप पढ़ लें ताकि प्रश्नों को बनाने में आपको सुविधा हो। आज का ये जून मंथ का कलेक्शन थर्टी क्वेश्चंस का आप देखेंगे। साथ ही डेली ये एपिसोड नहीं आ पाएगा चूंकि हमारी व्यस्तता बहुत है। प्रयास हम करेंगे कि अधिकतम जितना भी हो सके संभव आपको रेगुलर एपिसोड्स मिलते रहें। चलिए आज के पहले एपिसोड के इस दूसरे एपिसोड के पहले क्वेश्चन को देखते हैं कौन सा है। आज का पहला क्वेश्चन है कि भारत की विदेश नीति में क्वाड 2.0 यानी क्वाड्रिलैटरल सिक्योरिटी डायलॉग एक नई रणनीति है जिसका उद्देश्य है, क्या इसका उद्देश्य है आप पढ़ लें। मुख्य उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य जो मेन इसका मोटो है क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, एशिया महाद्वीप में अपनी शक्ति और प्रतिष्ठा बढ़ाना। दरअसल चाइना के प्रभाव को कम करने के लिए भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया एक साथ आ रहे हैं, तो इसे क्वाड्रिलैटरल डायलॉग के रूप में देखा जा रहा है, जिसे क्वाड 2.0 कहा जा रहा है। दरअसल 2.0 का मतलब होता है किसी भी चीज़ का नवीनतम जो उसका रूप है वो सामने आता है, मोर एडवांस्ड वर्जन। किसी पुरानी चीज़ों का एडवांस्ड वर्जन 2.0 कहलाता है। तो ये दरअसल क्वाड का मतलब चार, तो चार देशों का ये दरअसल मनमोहन सिंह ने 2007 में चाइना को काउंटर करने के लिए ये पॉलिसी चलाई थी। अब इसमें ये नया रूप सामने आया है। आज का दूसरा क्वेश्चन, केंद्रीय सरकार ने किसानों की आय को दुगना करने का लक्ष्य कब तक निर्धारित किया है? Indian farmers income has to be doubled, तो ये टारगेटेड ईयर कौन सा है, किस साल तक दोगुना कर देना है किसानों की आय को? तो इसका आंसर हो जाएगा 2022 तक। ये डबल करना है उनके इनकम को, जैसे कि फसल बीमा योजना और दूसरी कई सारी सरकारी सहायता के बल पर। आइए तीसरा प्रश्न, देश में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री बनी रहने का रिकॉर्ड अब इनके नाम हो गया है, ये कौन है?
ये कौन है? अब इनके नाम ये रिकॉर्ड आ चुका है। तो इसका आंसर हो जाएगा पवन चामलिंग, सिक्किम। तेईस साल से भी अधिक ये लगातार सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं, जिन्होंने ज्योति बसु का रिकॉर्ड तोड़ा है। आज का चौथा क्वेश्चन, वैश्विक आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2018 यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स में भारत का स्थान क्या है? देखिए एक और इंडेक्स आ गया, आपको इंडेक्स का एक चार्ट बना लेना है कॉपी में। रेगुलर आपको इंडेक्स का जो डिफरेंट इंडेक्स है उसका आपको रखना है ध्यान। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, 130, 130वां पोजीशन मिला है भारत को, जबकि पिछले साल भारत का 2017 में 143वां, 143 पोजीशन था। इसका मतलब है कि भारत ने 13 स्थान की प्रगति की है। 186 देशों का ये इंडेक्स जारी होता है जिसे हेरिटेज फाउंडेशन अमेरिका की जारी करती है। देशों में हांगकांग इसमें टॉप पर है। आज का पांचवा क्वेश्चन, भारत का पहला सांकेतिक भाषा शब्दकोश यानी Indian sign language dictionary first ever किसने तैयार किया है? साइन लैंग्वेज डिक्शनरी, सांकेतिक भाषा शब्दकोश। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, दिव्यांग सशक्तिकरण मंत्रालय यानी department of empowerment of persons with disabilities. इसने Indian sign language research and training centre के साथ मिलकर ये 3000 वर्ड्स का एक शब्दकोश यानी डिक्शनरी तैयार किया है। आज का छठा क्वेश्चन, जापान का शीर्ष नागरिक सम्मान order of the rising sun किस भारतीय नागरिक को प्रदान किया गया है? Order of the rising sun 1875 में मेजी ने इसकी स्थापना की थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, अश्वनी कुमार। भारत के यूपीए के टाइम में ये कानून मंत्री थे अश्वनी कुमार। इन्होंने जापान भारत संबंधों को बढ़ाने में मदद की है, इसी को देखकर ये इनको अवार्ड दिया गया। आज का सातवां प्रश्न, लंदन में 25वें राष्ट्रमंडल शिखर सम्मेलन 2018 का थीम क्या था, यानी उद्देश्य क्या था, इसका फोकस्ड पॉइंट क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा towards a common future. London में यह 25वां शिखर सम्मेलन हुआ, यानी ब्रिटिश उपनिवेशों का शिखर सम्मेलन। आज का साथ देखिए, ये, ये ध्यान आप रखेंगे कि जिस भी सम्मेलन को आप देखते हैं उसके थीम को ज़रूर आप देखें, थीम बराबर पूछा जाता है। आज का आठवां क्वेश्चन, वर्ष 2018 के लिए कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के आंकड़े किसने कलेक्ट किए, जिसके आधार पर ये आंकड़े जारी हुए? कौन कलेक्ट करता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के आंकड़े?
तो इसका आंसर हो जाएगा A, national sample survey organisation NSSO। चूँकि मुद्रास्फीति या महंगाई के आंकड़ों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक और थोक मूल्य सूचकांक के आंकड़े इकट्ठा करने पड़ते हैं, इसी आधार पर महंगाई यानी मुद्रास्फीति के आंकड़े जारी होते हैं। आज का नवा प्रश्न, मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस की इंडिया रैंकिंग्स 2018 में पहला पोजीशन किस यूनिवर्सिटी को दिया गया है? एचआरडी मिनिस्ट्री हर साल इंडिया रैंकिंग्स 2018 जारी करती है। विश्वविद्यालयों के आंकड़े रैंकिंग्स के हिसाब से जारी होते हैं। टॉप पोजीशन पर कौन यूनिवर्सिटी? तो इसका आंसर हो जाएगा ई, पांचवा ऑप्शन, चूंकि Indian Institute of Sciences Bengaluru universities में और ओवरऑल रैंकिंग में भी टॉप पोजीशन पे है। आप ध्यान रखें कि हर साल इंडिया रैंकिंग्स यूनिवर्सिटीज में टेक्निकल, मेडिकल, मैनेजमेंट सभी इंस्टीट्यूट की जारी होती है। टेक्निकल इंस्टीट्यूट में, इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट में आईआईटी मद्रास को टॉप पोजीशन दिया गया है और ओवरऑल में Indian Institute of Sciences again top पे है। आज का दसवां प्रश्न, देश की पहली महिला वकील जो बार से सीधे सुप्रीम कोर्ट की न्यायाधीश के पद तक पहुंची हैं, यानी वकील से सीधे सुप्रीम कोर्ट की जज बनी है, तो इसका आंसर हो जाएगा इंदु मल्होत्रा। इससे पहले तक को किसी न किसी हाई कोर्ट में जज के पद पर रह चुकी सदस्य ही दरअसल सुप्रीम कोर्ट की जज बनी है, लेकिन यह पहला केस है महिलाओं में जब वकील से सीधे सुप्रीम कोर्ट की जज बनी। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज फातिमा बीबी थी। आज का ग्यारहवां प्रश्न, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा अस्पतालों में स्वच्छता यानी क्लीनलीनेस के लिए कायाकल्प पुरस्कार 2018 किसे दिया गया है? ये हेल्थ मिनिस्ट्री ने एक स्कीम चलाया है ताकि ताकि अस्पतालों में स्वच्छता को प्रायोरिटी दी जा सके और इसके लिए अवार्ड दिया जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा एम्स नई दिल्ली। दरअसल ढाई करोड़ रुपये इस अवार्ड में मिलेंगे। हेल्थ मिनिस्ट्री ने अस्पतालों में साफ सफाई को बढ़ावा देने के लिए यह अवार्ड जारी किया है, जिसमें रैंकिंग दी जाती है। आज का बारहवां प्रश्न, खेल पत्रिका विजडन ने 2017 के लिए साल के अग्रणी क्रिकेटर यानी leading leading cricket of the year के, के लिए किसे चुना है? विजडन के leading cricketer of the year award. तो इसका आंसर हो जाएगा डी, विराट कोहली। यहां आप याद रखें कि मिताली राज फीमेल फीमेल कैटेगरी में मिताली राज को इस अवार्ड के लिए चुना गया, यानी leading cricketer of the year for women category Mithali Raj, भारतीय क्रिकेटर। आज का तेरहवां क्वेश्चन, वित्त मंत्री द्वारा यानी फाइनेंस मिनिस्टर ने सेंट्रल बजट, केंद्रीय बजट, आम बजट 2018-19 कब पेश किया?
सोच लें। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एक फरवरी 2018। दरअसल परंपरा रही है, ट्रेडिशन रहा है कि फरवरी महीने के आखिरी दिनों यानी 28 या 29 फरवरी को बजट पेश होता रहा है, लेकिन पिछले साल 2017 से 1 फरवरी को यह बजट पेश हो रहा है। यहाँ यह भी आप जान लें कि भारत सरकार का जो फाइनेंशियल ईयर है, वित्तीय वर्ष है, वो अप्रैल मार्च होता है, यानी 1 अप्रैल से 31 मार्च, जबकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का फाइनेंशियल ईयर जुलाई से जून होता है। आज का चौदहवां क्वेश्चन, आर्किटेक्चर के क्षेत्र का वर्ष 2018 का प्रतिष्ठित प्रित्जर अवार्ड किसे दिया गया है? प्रित्जर अवार्ड यह आर्किटेक्चर के फील्ड का नोबेल प्राइज कहलाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, बालकृष्ण दोषी। दरअसल अमेरिका की प्रित्जर फैमिली और हयात फाउंडेशन है जो हयात होटल्स के लिए जानी जाती है, ये अवार्ड्स हर साल देती है। आज का पंद्रहवां क्वेश्चन, 105वें इंडियन साइंस कांग्रेस यानी भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2018 का आयोजन कहाँ किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट, हर साल यह आयोजित होता है और हर बार exam में भी आता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, इम्फाल। मणिपुर की राजधानी इम्फाल में मार्च 2018 में यह आयोजित हुआ, जिसका थीम था, मुख्य बिंदु था reaching the unreached through science and technology. अगला भोपाल में 2019 में यह भोपाल में आयोजित हुआ, जिसकी शुरुआत सबसे पहले 1914 में कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी के प्रांगण में हुई थी, जिसकी शुरुआत करने वाले दो ब्रिटिश केमिस्ट थे, जे एल साइमनसन और पी सी मैकमोहन। आज का सोलहवां क्वेश्चन, विश्व बैंक द्वारा जारी माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट 2018 के अनुसार विदेशों से अपने देश धन भेजने में कौन सा देश पहले स्थान पर है? विदेशियों जो अपने देश छोड़कर चले जाते हैं और वापस अपने देश धन भेजते हैं, इनमें कौन सा देश टॉप पे है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, भारत। 2017 में लगभग उनहत्तर बिलियन डॉलर धन भारतीयों ने अपने देश भेजा। दूसरे पोजीशन पे चाइना है। आज का सत्रहवां क्वेश्चन, भारत ने मेजबान देश समझौता पर हस्ताक्षर किस वैश्विक संस्था के साथ किया है? मेजबान देश समझौता बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर हो जाएगा B, Indian International Solar Alliance यानी अंतर्राष्ट्रीय सौर संघ। इसकी स्थापना 2015 में फ्रांस में भारत के प्रधानमंत्री और फ्रांस के तत्कालीन प्रधानमंत्री फ्रांसवा ओलांद के बीच समझौते से हुई थी। इसका हेडक्वार्टर भारत में गुरुग्राम में है। याद रखेंगे इसमें 100 से अधिक देशों ने अपनी दिलचस्पी दिखाई है और समर्थन दिया है। इसका उद्देश्य है अपारंपरिक ऊर्जा यानी non conventional source of energy, खासकर वैसे देश जहां सूरज की गर्मी पहुंचती है, तो इसका यूज कर सोलर एनर्जी का उपयोग बढ़ाना। आज का अठारहवां क्वेश्चन, तनावों के बीच सिंधु जल समझौता, सिंधु जल आयोग की 114वीं बैठक कहाँ हुई?
सिंधु जल आयोग, इंडस वाटर commission की बैठक कहाँ हुई? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, नई दिल्ली। दरअसल भारत और पाकिस्तान के बीच 1960 में इंडस वाटर एक एग्रीमेंट हुआ था, जिसमें सिंधु और उसकी सहायक नदियों के जल के बंटवारे पर यह समझौता हुआ था। इसकी बैठक नई दिल्ली में हुई है। आज का उन्नीसवां क्वेश्चन, उच्च शिक्षा यानी हायर एजुकेशन में विदेशी छात्रों को आकर्षित करने के लिए स्टडी इन इंडिया प्रोग्राम किसने लॉन्च किया है? स्टडी इन इंडिया, तो इसका आंसर हो जाएगा एचआरडी मिनिस्ट्री, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। दरअसल ग्लोबल स्टूडेंट मोबिलिटी में भारत का जो स्थान है, भागीदारी है, वो मात्र एक परसेंट है, तो इसे बढ़ाकर दो परसेंट करना है। इसमें विदेशी छात्रों को आकर्षित करना है, जिसमें 160 से भी अधिक यूनिवर्सिटीज़ को शामिल किया गया है, जिसमें 15,000 से भी अधिक सीटों के लिए विदेशी छात्रों को आकर्षित करने की योजना है। आज का बीसवां प्रश्न, मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुइस में संपन्न ग्यारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन 2018 का थीम क्या था? बहुत इंपॉर्टेंट, ये सम्मेलन जो मॉरिशस में संपन्न हुआ था, ग्यारहवां वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस। तो इसका आंसर हो जाएगा वैश्विक हिंदी और भारतीय संस्कृति। सबसे पहले विश्व हिंदी सम्मेलन 1975 में नागपुर में आयोजित हुआ था, जिसका उद्देश्य होता है हिंदी को विश्व स्तर पर तालमेल, मेलजोल की भाषा के रूप में आगे बढ़ाना। आज का इक्कीसवां क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा जारी survey of global levels report के अनुसार वर्ष 2017 में कार्बन उत्सर्जन में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? रिपोर्ट जब भी होगा तो एक साल पीछे का होगा, क्योंकि रिपोर्ट के आंकड़े इकट्ठा किए जाते हैं तो पुराने हो जाते हैं एक साल। 2017 में कार्बन उत्सर्जन का ये रिपोर्ट है, कितना परसेंट बढ़ा पिछले साल के मुकाबले? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, 1.4 परसेंट। दरअसल चाइना टॉप पोजीशन पे है, Asia two third carbon emission करता है पूरे वर्ल्ड का। आज का बाईसवां क्वेश्चन, के के बिरला फाउंडेशन द्वारा सत्ताईसवें सरस्वती सम्मान 2018 के लिए किस साहित्यकार को चुना गया? एक बड़ा क्वेश्चन, लिटरेचर का एक बड़ा अवार्ड सरस्वती सम्मान के के बिरला फाउंडेशन देती है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, शीतांशु यशचंद्र। उनकी कविता संग्रह बखार के लिए यह अवार्ड दिया गया है। सबसे पहले उन्नीस सौ इक्यानवे में यह अवार्ड शुरू किया गया था, जो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं में से किसी एक भाषा में बेस्ट रचना के लिए दिया जाता है। तेईसवां क्वेश्चन, सहयोग हाइबलियोग 2018 युद्धाभ्यास किन देशों के बीच संपन्न हुआ?
सहयोग हाइब्लियोग। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, भारत और दक्षिण कोरिया। दरअसल कोरियन लैंग्वेज में हाइब्लियोग का मतलब ही होता है सहयोग। तो सहयोग हाइब्लियोग ये दरअसल बंगाल की खाड़ी में तटरक्षकों के बीच का ये युद्धाभ्यास था, भारत और दक्षिण कोरिया के कोस्ट गार्ड्स के बीच ये संपन्न हुआ। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, चौबीसवां क्वेश्चन, विन मिंट किस देश के नवनियुक्त राष्ट्रपति हैं? विन मिंट, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, म्यांमार, जिन्होंने हितेन क्याओ का स्थान लिया है। आज का पच्चीसवां क्वेश्चन, अफ्रीकी देश स्वाजीलैंड ने अपना नाम बदल लिया है, ये नाम क्या बदला कर रखा गया है? स्वाजीलैंड का नाम चेंज हो गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ई स्वातिनी, ई स्मॉल ई और फिर स्वातिनी, अब ये नाम चेंज हो गया है। आज का छब्बीसवां क्वेश्चन, पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता यानी बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया है? नेशनल अवार्ड है, बहुत इंपॉर्टेंट, सोच लें। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, बंगाली एक्टर रिद्धि सेन को। हर साल ये अवार्ड दिया जाता है बेस्ट एक्टर, एक्ट्रेस और अलग अलग कैटेगरीज में। आपको देखिए ये फिल्म पुरस्कारों का पूरा कैटेगरी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये इससे एक क्वेश्चन बन जाता है। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड फिल्म मॉम के लिए श्रीदेवी को दिया गया है। सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन में यह अवार्ड की शुरुआत की गई थी और पहली फिल्म थी श्यामची आई, मराठी फिल्म, जिसे फिल्म फेयर का बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया था, जबकि हिंदी फिल्म के लिए मिर्ज़ा गालिब को उन्नीस सौ चौवन में बेस्ट हिंदी फिल्म का पहला अवार्ड दिया गया था। यह मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग हर साल विज्ञान भवन में राष्ट्रपति के द्वारा यह अवार्ड आयोजित होता है। आज का सत्ताईसवां क्वेश्चन, लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए किसे मार्क्सवादी पार्टी सीपीआईएम का जनरल सेक्रेटरी चुन लिया गया है, यानी हेड, कम्युनिस्ट पार्टी के हेड महासचिव कहलाते हैं, अध्यक्ष नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सीताराम येचुरी। आप जान लें कि कम्युनिस्ट पार्टी उन्नीस सौ चौंसठ में सीपीआईएम उन्नीस सौ चौंसठ में कम्युनिस्ट पार्टी से स्प्लिट हुई, सीपीआई से सीपीआईएम अलग हो गई उन्नीस सौ चौंसठ में, और अब सीताराम येचुरी इसके दो, दूसरे कार्यकाल के लिए जनरल सेक्रेटरी चुने गए हैं। आज का अट्ठाईसवां क्वेश्चन, चंपारण सत्याग्रह के सौ साल पूरे होने पर bihar में किस अभियान की शुरुआत की गई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप जान रहे हैं कि सेंटिनरी ईयर चल रहा है चंपारण सत्याग्रह का, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सत्याग्रह से स्वच्छाग्रह, साफ सफाई पर स्वच्छाग्रह इस अभियान को चलाया गया। आज का उनतीसवां क्वेश्चन, bihar के वर्तमान मुख्य सचिव चीफ सेक्रेटरी कौन है? मुख्य सचिव, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दीपक कुमार। इन्होंने अंजनी कुमार सिंह का स्थान लिया है। आज का तीसवां और अंतिम क्वेश्चन, bihar सरकार द्वारा जारी थर्ड एग्रीकल्चर रोड मैप यानी कृषि रोड मैप के लिए लक्षित ईयर कौन सा है, यानी किस साल के लिए ये थर्ड कृषि रोड मैप जारी हुआ है कृषि में विकास के लिए? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, 17 से 22 के लिए। तो आप इन क्वेश्चंस को काउंट कर लें। उम्मीद है कि आपने इसमें अच्छे स्कोर्स किए होंगे। नेक्स्ट एपिसोड जल्द आएगा। प्रतिदिन आना थोड़ा सा टफ हो जाता है, लेकिन फिर भी प्रयास होगा। तो अपना ध्यान रखें, हमें इजाज़त दें। Take care.